Hello guys, welcome to Wings ek Udaan. तो दोस्तों आज स्टार्ट कर रहा हूँ मैं centrally sponsored schemes. ये स्कीम बहुत इंपॉर्टेंट है। ये स्कीम्स इंपॉर्टेंट इसलिए भी हैं कि ये स्कीम बहुत ज़्यादा हैं, तो आप कोशिश करिएगा कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस इस टॉपिक पर डालने की ज़रूरत नहीं है। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट स्कीम्स आप करें, वो स्कीम्स जो स्कीम्स का रेलिवेंस है अभी करंट सिचुएशन के रिलेटेड। करंट सिचुएशन अगर मैं कहूँ तो करंट सिचुएशन का मतलब है जो कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक हुआ है, इस आउटब्रेक में गवर्नमेंट्स ने बहुत सारी चीज़ें लॉन्च की, बहुत सारी स्कीम्स इंट्रोड्यूस करी, तो वो स्कीम्स ही बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगी। उन स्कीम्स को देखना, क्योंकि वो स्कीम्स आपको करंट अफेयर्स में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी, राइट। तो अभी इसके अलावा मैं आपको बताऊं तो कोविड नाइन्टीन जो है, इस कोविड नाइन्टीन के रिलेटेड आपको जो भी न्यूज़ मिल रही है आप उसको ज़रूर ध्यान से देखें, उसको नोट डाउन करें। जैसे अगर मैं आपको बताऊं तो आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपको बताना है कि भाई हाँ कोविड नाइन्टीन स्प्रेड कैसे होता है। अच्छा, जो क्वारंटीन टर्म है it is related to which disease. तो अभी ये क्वारंटीन वाला ही क्वेश्चन भी आया था किसी में कि क्वारंटीन क्या करते हैं अगर कोविड नाइन, कोरोना वो हो जाए तो, समझ रहे हो। तो कभी-कभी हम ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें स्किप कर जाते हैं। अच्छा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना कि भाई एपिसेंटर क्या था, कहाँ से ये स्प्रेड हुआ, ठीक है, स्टार्ट कहाँ से हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वायरल डिजीज़ है या बैक्टीरियल है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना, ठीक है। और इंडिया ने, इंडियन गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने क्या-क्या इनिशिएटिव लिए इस कोविड नाइन्टीन सिचुएशन को टैकल करने के लिए, इसको मिटिगेट करने के लिए, ठीक है जी। तो आओ दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारी चीज़ है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना। वैसे तो ये स्कीम 2016 में लॉन्च हुई थी दोस्तों, ठीक है। ये कब लॉन्च हुई थी? 2016 में। बट अभी इसका रेलिवेंस कैसे है तो मैं आपको बताऊं कि रिसेंटली अगर आपने देखा होगा, प्रधानमंत्री ने 1.7 लाख करोड़ रुपीस का गरीब कल्याण पैकेज इंट्रोड्यूस कर रहा था थ्रू मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, ठीक है। अब इस गरीब कल्याण पैकेज को इंट्रोड्यूस करने का मकसद क्या था, हम वही पढ़ेंगे। मकसद यही था कि बहुत सारे लोगों को लॉकडाउन की वजह से प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी, और सबसे ज़्यादा अगर कोई सफ़र हुआ है वो डेली वेजर्स थे। आपको पता ही है कितने डेली वेजर्स को माइग्रेट करना पड़ा from Mumbai, from Maharashtra to their home place. तो ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम उन लोगों के लिए थी, और उससे जो उनने प्रॉब्लम फेस की उसको कम करने के लिए इस 1.7 लाख करोड़ का गरीब कल्याण पैकेज इंट्रोड्यूस किया गया था। इसके अलावा एक और चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इसमें ब्लैक मनी का भी बात की गई थी। ब्लैक मनी की किस तरीके से बात की गई थी, वो लोग जिनके पास अनअकाउंटेड वेल्थ है या हम बोले ब्लैक मनी है, तो उनको बोला गया कि आपको कोई टेंशन लेने, आप इसको डिस्क्लोज करें, आप अपनी मनी को डिस्क्लोज करें और उसको बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल रखा जाएगा। डोंट वरी, हम आपके खिलाफ प्रोसिक्यूशन नहीं करेंगे, ठीक है। आप कब प्रोसिक्यूशन नहीं होगी? जब आप वो डिस्क्लोज्ड मनी जो आप डिस्क्लोज कर दोगे, ठीक है, ब्लैक मनी, उसका अगर आप फिफ्टी परसेंट फाइन पे कर दो तो। और इसके अलावा आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट अपने अनडिस्क्लोज इनकम का और पे करना पड़ेगा और उसको इन्वेस्ट कहाँ करना पड़ेगा? गरीब कल्याण पैकेज में, अंडर गरीब पीएम गरीब कल्याण योजना में आपको क्या करना पड़ेगा? इन्वेस्ट करना पड़ेगा और वो आपको चार साल के बाद मिलेगा, बट विदाउट इंटरेस्ट मिलेगा, ठीक है। तो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव था गवर्नमेंट का। इससे जो घबराते हैं डिस्क्लोज करने से, ठीक है, अपनी ब्लैक मनी को, तो उनको थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाता है और शायद वो डिस्क्लोज कर दें इसको, ठीक है। तो ये अच्छा इनिशिएटिव था इनकी तरफ से। अब हम पढ़ते हैं कि इसमें गरीब कल्याण पैकेज में दे क्या रहे हैं, प्रोवाइड क्या कर रहे हैं, प्रोवाइड क्या कर रहे हैं। अगर आप देखोगे इंश्योरेंस कवर दे रहे हैं पचास लाख रुपए का, किसको? हर एक हेल्थ वर्कर को जो कोविड नाइन्टीन की वजह से किसी भी तरीके से एक्सीडेंटली क्या हो जाता है, इफेक्ट हो जाता है, ठीक है जी। अब हेल्थ वर्कर में दोस्तों आप याद रखिएगा, हेल्थ वर्कर में सिर्फ डॉक्टर्स और नर्सिस को कवर किया नहीं किया जा रहा, हेल्थ वर्कर्स में पैरामेडिक्स को भी कवर किया जा रहा है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट। हेल्थ वर्कर्स में आशा ग्रुप को भी क्या किया जा रहा है, कवर किया जा रहा है। हेल्थ वर्कर्स में सफाई कर्मचारी को भी कवर किया जा रहा है। तो बहुत ब्रॉडर सेंस में हमने इंक्लूड किया है किसने, गवर्नमेंट में हर एक हेल्थ वर्कर को। मतलब अगर सफाई कर्मचारी को भी सफाई करते हुए अगर इफेक्ट हो जाता है कोविड नाइन्टीन से, तो उसको हम क्या करेंगे भाई, फिफ्टी लाख रुपीस का इंश्योरेंस कवर प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, क्लियर है, समझ गए। उसके अलावा इन्होंने बोला कि भाई अंडर गरीब कल्याण पैकेज हम फाइव के जी वीट या राइस और उसके साथ वन के जी पल्सेस हर एक महीने में अगले तीन महीने तक फ्री देंगे, ठीक है जी। इन्होंने क्या बोला कि हम क्या करेंगे, जो पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना ना, उसके अंडर ये पैकेज के थ्रू हम पाँच के जी वीट या राइस और उसके साथ एक K G pulses more than eighty crore beneficiaries रहेंगे, पुअर पीपल, उनको बेनिफिट होगा और तीन महीने के लिए उनको फ्री ऑफ कॉस्ट देंगे, ठीक है। अब जनधन योजना, जनधन योजना आपको पता ही है, it is a part of financial inclusion. तो इसके, इस योजना के अंडर जो 20 करोड़ वुमेन अकाउंट होल्डर्स हैं उनको हम क्या करेंगे, डायरेक्टली उनके अकाउंट पे पाँच सौ रुपया हर महीने डालेंगे अगले तीन महीने तक।
ठीक है जी, बहुत इंपॉर्टेंट। और इसके अलावा इन्होंने बोला कि जो मनरेगा के अंडर जो डेली वेजर्स हैं उनको, उनकी भी इन्होंने क्या करी है, वेज बढ़ाई और कितनी कर दी, दो सौ दो रुपये, दो सौ दो रुपये कर दी, जिससे कम से कम साढ़े तेरह करोड़ फैमिलीज़ को बेनिफिट होगा। ठीक है, तो ये था पीएम गरीब कल्याण योजना। हाँ, इसमें एक और चीज़ मैं ऐड कर देता हूँ जो इसमें लिखी नहीं है, that is LPG cylinders दिए जाएंगे, ठीक है, थ्रू पीएम गरीब कल्याण पैकेज, ठीक है, अंडर जो किसकी आती है, उज्ज्वला योजना। उज्ज्वला योजना के बारे में थोड़ा देख लीजिएगा। उज्ज्वला योजना में कम से कम 8.3 करोड़ फैमिलीज़ को, बीपीएल फैमिलीज़ को क्या प्रोवाइड किया जाएगा, free of cost LPG cylinders provide किए जाएंगे। ठीक है जी, दिस वाज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक, तो ये स्कीम थी कौन सी, पीएम गरीब कल्याण योजना। अब हम बात करते हैं पीएम श्रम योगी मानधन योजना। ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इस पर्सपेक्टिव से है कि आपको क्वेश्चन आ सकता है which is the world's largest pension scheme, तो वो कौन सी है जी, प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन सॉरी श्रम मानधन योजना। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसको इंट्रोड्यूस किया गया था 2019 में, ठीक है, और लॉन्च किसने किया था, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने। अब इस पेंशन स्कीम के अंदर हम क्या कवर कर रहे हैं और किनको प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं? प्रोटेक्शन प्रोवाइड कर रहे हैं जी वो ओल्ड एज लोगों को प्रोटेक्शन प्रोवाइड की जाएगी, those who are, those who are working in unorganised sectors, और अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करने वाले लोगों को हम अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स बोलते हैं। ठीक है जी, अब इन अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स को बेनिफिट कैसे होने वाला है और कौन-कौन बेनिफिशियरी रहेगा। अब देखो अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर क्या-क्या इंक्लूड करता है, वर्कर्स कौन-कौन से इंक्लूड हो रहे हैं। स्ट्रीट वेंडर्स याद रखिएगा आप, रिक्शा पुलर्स, ठीक है, रिक्शा चलाने वाले हो गए, एग्रीकल्चरल वर्कर्स हो गए, मिड डे मील वर्कर्स हो गए, कंस्ट्रक्शन साइट पे काम करने वाले जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनको इंक्लूड किया गया है, या वो वर्कर जो सेम तरीके के क्या करते हैं, ऑक्यूपेशन करते हैं। ठीक है, अब बेनिफिशियरी कौन-कौन एलिजिबल है, किस किस तरीके से एलिजिबिलिटी चाहिए, ये क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। ठीक है, बेनिफिशियरी वो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर की वो किस एज के बीच में फॉल करना चाहिए, 18 से 40 साल के बीच में होना चाहिए। ठीक है जी, और उसकी जो मंथली इनकम होनी चाहिए या तो 15,000 होनी चाहिए या तो उससे कम होनी चाहिए। ठीक है, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा, वो जो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर होगा उसके पास आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड के साथ साथ उसका सेविंग बैंक अकाउंट होना चाहिए। अगर किसी बैंक में है तो बहुत बढ़िया है, जनधन अकाउंट है तो वो भी बहुत बढ़िया है। ठीक है जी, अब बोल रहे हैं होगा क्या कि बेनिफिट कैसे दिया जाएगा, जैसे ही तीस साल की, सॉरी साठ साल की एज वो कंप्लीट कर लेगा बेनिफिशियरी, तो उसको थ्री थाउजेंड पर मंथ दिया जाएगा, ठीक है। और अगर बाई चांस उसकी डेथ होगी बेनिफिशियरी की, तो उसके स्पाउस को तीन हज़ार का फिफ्टी परसेंट मिलेगा, मतलब उसको पंद्रह सौ पर महीने मिलेंगे, ठीक है। That is very important. अब याद रखिएगा आप ये बात कि भाई कौन है जो क्या करेगा, ये पेंशन पे आउट करेगा, कौन रिस्पॉन्सिबल है? That is Life Insurance Corporation of India. ये ही सब फंड को मैनेज करेगी और पेंशन प्रोवाइड करेगी। That is very important. अब इसमें ये वॉलेंट्री बेसिस पे है कि फार्मर्स को कंट्रीब्यूट करना हर महीने 55 टू 200 रुपीज़ के बीच में कोई भी अमाउंट अगर क्या कहते हैं फार्मर पे करना चाहता है, कंट्रीब्यूट करना चाहता है, कर सकता है। अगर बाई चांस फार्मर ने 70 रुपीज़ कंट्रीब्यूट करे तो इतना ही इक्वल अमाउंट सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी जी, कंट्रीब्यूट करेगी, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट था, आपको ये याद रखना है, ठीक है जी। क्लियर हो गया प्रधानमंत्री श्रम योगी, ठीक है, मानधन योजना। अब हम नेक्स्ट चलते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट, प्रधानमंत्री आवास योजना, जिसको हम ये भी बोलते हैं क्या, हाउसिंग फॉर ऑल। देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है कि गवर्नमेंट ने एक टारगेट रखा था कि बाय 2022 हम क्या करेंगे भाई, सब लोगों को, चाहे वो अर्बन एरियाज में रहने वाले गरीब लोग हैं, चाहे वो रूरल एरियाज में रहने वाले गरीब लोग हैं, रूरल लोग हैं, वहाँ पे हम क्या करेंगे, पक्का हाउस बना के देंगे, कंस्ट्रक्ट करके देंगे विद बेसिक एमिनिटीज़, ठीक है, विद बेसिक फैसिलिटीज़ उनको मिलेंगी, ठीक है जी। जैसे हम उनको असिस्ट कर सकते हैं टॉयलेट बनाने के लिए, ठीक है, जो स्वच्छ भारत मिशन के अंडर भी बोला गया है, ठीक है। तो बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ याद रखना। देखो इस स्कीम को लॉन्च किया था 25 जून 2015 को, ठीक है। इस स्कीम के दो कंपोनेंट्स हैं, एक को बोलते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल या ग्रामीण बोल लो, एक को बोलते हैं प्रधानमंत्री मंत्रालय या मंत्री है, प्रधानमंत्री आवास योजना अर्बन, ठीक है जी। तो बेनिफिशियरी कौन होगा, किस तरीके से आप एलिजिबल होगे, ठीक है। तो बेनिफिशियरी बोला है वो फैमिली होगी, वो परिवार होगी जो किसकी हस्बैंड वाइफ और अनमैरिड चिल्ड्रन से मिलकर बनी होगी, ठीक है, which comprises of husband wife and unmarried children. और उन बेनिफिशियरी का कोई भी पक्का हाउस नहीं होना चाहिए, या उनके नाम पे या परिवार के किसी भी नाम पे पक्का हाउस नहीं होना चाहिए, ठीक है जी। या वो और कोई भी सेंट्रल असिस्टेंस ना लेते हो किसी और मिशन के अंडर, ठीक है, घर बनाने के लिए। अब उसके अलावा इन्होंने बोला <clears throat> कि भाई अगर आपका पक्का हाउस है और उसकी जगह 21 स्क्वायर किलोमीटर से कम है, ठीक है, तो उसको भी हम हेल्प करेंगे एनहेंस करने के लिए, ठीक है, अपने एग्जिस्टिंग हाउस को, ठीक। उसके अलावा अब सेंट्रल नोडिंग एजेंसीज कौन रहेगी? नोडल एजेंसी का मतलब हो गया कि गवर्नमेंट पे करेगी ना, क्या करने के लिए, घर बनाने के लिए। अब गवर्नमेंट किसको बोल रही है कि आप क्या करोगे, ये पैसा उन बैंक को दोगे जो बैंक आगे लोगों को देने वाला है, तो वो एजेंसीज कौन सी रहेंगी? नेशनल हाउसिंग बैंक, हुडको और एसबीआई। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, ठीक है। यही सेंट्रल नोडल नोडल एजेंसीज रहने वाली हैं, राइट। अब प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल की बात, पहले अर्बन की बात थी, अब रूरल की बात है। तो आप अगर देखेंगे प्रधानमंत्री आवास योजना रूरल को पहले हम formally it was called as Indira Awas Yojana. इसमें हम क्या करेंगे कि जो लोग, जो रूरल एरिया के लोग जो प्लेन एरिया में रह रहे हैं, ठीक है, उनको हम 1.2 लाख रुपीस की असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, जो कहाँ रह रहे हैं, प्लेन एरिया में। और वो लोग जो कहाँ रह रहे हैं, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में, जो आपकी अरुणाचल प्रदेश, असम, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड, और इसके अलावा हिली एरियाज या हिमालयन एरियाज ले लो, हिमालयन स्टेट्स ले लो, जिसका नाम हो गया जे एंड के, आपका हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वहाँ पे हम 1.3 लाख रुपीस की क्या करेंगे जी, असिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। अब ये जो मदद उन लोगों को दी जाएगी वो सेंटर और शेयर स्टेट के बीच में कैसे शेयर होगी? जो प्लेन एरिया के लिए यहाँ पे 64 नहीं, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, प्लेन एरियाज में 60% कंट्रीब्यूशन रहेगी किसकी, हमारी सेंटर की, और 40% कंट्रीब्यूशन रहेगी हमारी स्टेट की। और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और हिमालयन स्टेट्स में 90% कंट्रीब्यूशन रहेगी हमारी सेंटर की और 10% कंट्रीब्यूशन रहेगी हमारी स्टेट की, ठीक है जी, क्लियर है। आपको इसका पीडीएफ लिंक में मिल जाएगा, वीडियो के लिंक में, तो घबराइएगा नहीं, वहाँ से पढ़ लीजिएगा। लेकिन जो जो मैं आपको बता रहा हूँ ना वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है जी। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। भाई ग्राम सड़क योजना, दिस योजना was introduced on twenty fifth December two thousand। इस योजना के अंडर बेसिकली क्या बात है कि हम जितने भी अनकनेक्टेड हैबिटेशन है, स्पेशली रूरल एरियाज में जो अनकनेक्टेड हैबिटेशन है, उनको हम कनेक्ट करेंगे by constructing all weather road, ठीक है जी। और इस कंस्ट्रक्शन में जो यूनियन गवर्नमेंट है उसका शेयर रहेगा 90%। कितना रहेगा जी? 90% शेयर रहेगा किसका? यूनियन गवर्नमेंट का। किसके लिए? जब वो कंस्ट्रक्शन कहाँ हो रही है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में हो रही है या हिमालयन स्टेट्स में हो रही है। और इसके अलावा जो सेंटर का कंट्रीब्यूशन रहेगा बाकी स्टेट्स के लिए वो रहेगा भाई 60% कंट्रीब्यूशन रहेगा, ठीक है। और रोड कंस्ट्रक्शन की जिम्मेवारी किसको दी गई है और किसके अकॉर्डिंगली ये होगा, उसका नाम है आईआरसी, जो इसको बोलते हैं apex body of highway engineers, जो सेटअप की गई थी 1930।
फोर में। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट याद रखने के लिए प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना। इस योजना को तीन फेज में क्या किया है, इंप्लीमेंट किया है। अभी रिसेंटली 2019 में कैबिनेट ने फेज थर्ड को क्या किया, अप्रूवल दिया है और उसकी फंक्शनिंग स्टार्ट की है। ठीक है जी। अब हम पढ़ते हैं बहुत इंपॉर्टेंट जी, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। ठीक है जी, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना का बेनिफिट क्या है? देखो, कृषि सिंचाई योजना की बात करूं तो आपको अगर पता हो, आप सबसे ज़्यादा अगर प्रॉब्लम चल रही है वाटर स्कैरसिटी की प्रॉब्लम है, और इस पानी की कमी को दूर करने के लिए बहुत सारे वाटर कंजर्वेशन प्रोग्राम स्टार्ट किए हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ने। और वो प्रोग्राम कैसे स्टार्ट किए हैं, बहुत सारी टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस करके। अब एक योजना है जिस योजना के अंडर हम क्या कर रहे हैं, एग्रीकल्चरल एरियाज़ को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं, या वहाँ पे जो भी इरिगेशन प्रोजेक्ट्स हम लगाएंगे और जो भी वाटर वेस्ट मैनेजमेंट को या वाटर वेस्टेज को लेके जो भी प्रोजेक्ट्स लगेंगे वो इस योजना के थ्रू हम क्या करेंगे, उसको गवर्नमेंट स्पॉन्सर करेगी। अब क्यों? क्योंकि आपको अगर मैं बता दूं सबसे ज़्यादा इफेक्ट अगर कोई होगा, ठीक है, वाटर स्कैरसिटी की वजह से, वो हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर होगा। ठीक है, तो एग्रीकल्चर सेक्टर को बचाना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है ये हमारे बैकबोन है इकोनॉमी की, कितने लोग एम्प्लॉयड किए गए हैं इस सेक्टर के थ्रू, तो बहुत इंपॉर्टेंट है इस सेक्टर को कंजर्व करना। और कंजर्व कैसे कर सकते हैं हम, इसको प्रोटेक्ट कैसे कर सकते हैं, by introducing different water conservation programmes. तो उसके एडिशन में हमने क्या किया, पीएम कृषि सिंचाई योजना इंट्रोड्यूस करी जो 2015 में लॉन्च हुई थी, जिसमें नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और हिमालयन स्टेट्स में जो सेंटर और स्टेट का जो शेयर रहेगा, कोई भी प्रोजेक्ट अगर उठाते हैं तो सेंटर पे करेगी उसके लिए 90%, स्टेट पे करेगी उसके लिए 10%। और इन नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स और हिली स्टेट्स को छोड़ के अगर आप देखेंगे तो बाकी के लिए जो भी इरिगेशन प्रोजेक्ट्स में जो भी कंट्रीब्यूशन रहेगा, सेंटर का रहेगा 75% और स्टेट का रहेगा जी 25%। ठीक है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या? ऑब्जेक्टिव है किसी भी तरीके से क्या करना भाई, जो भी कल्टीवेबल एरिया है, ठीक है, जो, जो इरिगेटेड कल्टीवेबल एरियाज है उसको एक्सपैंड करना, मतलब हर खेत को पानी मिलना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट। अच्छा, जो भी वाटर है उसको कैसे एफिशिएंटली उसका ऑप्टिमम यूज़ कैसे करना है और साथ-साथ में वाटर वेस्टेज को कैसे रोकना है। वाटर वेस्टेज को कैसे रोकेंगे जी, हम वाटर सेविंग टेक्नोलॉजीज यूज़ करके। वाटर सेविंग टेक्नोलॉजीज की अगर मैं बात करूं तो एक सिंपल सी एग्जांपल देता हूं मैं आपको। सॉइल मॉइस्चर मॉनिटरिंग, ठीक है, और soil moisture sensors. Soil moisture sensor ये एक वाटर सेविंग टेक्नोलॉजी है। इससे होगा क्या, ये एक ऐसा सेंसर होगा जो एक फार्मर को पूरा डेटा दे देगा कि भाई आपके सॉइल में कितना मॉइस्चर प्रेजेंट है और उस सॉइल को, उस पर्टिकुलर क्रॉप को सस्टेन करने के लिए या ग्रो करने के लिए कितना मॉइस्चर और चाहिए। तो इससे आप वाटर वेस्टेज को रोक पाओगे ना। तो ये टेक्नोलॉजीज़ हैं जो इस ऑब्जेक्टिव के अंदर कवर किए हैं कि हम ऐसी टेक्नोलॉजीज़ को भी इंट्रोड्यूस करेंगे और इसके लिए हम प्रोजेक्ट्स बनाएंगे और प्रोजेक्ट्स में सेंटर और शेयर क्या, स्टेट क्या करेगा, कंट्रीब्यूट करेगा, ठीक है। This was very important. अच्छा, इसमें ये जो स्कीम है इसने अमेलगमेट किया है जो ऑनगोइंग स्कीम्स चल रही थी, वो तीन स्कीम्स थी जिसका नाम था accelerated irrigation benefit programme, irrigated watershed management programme और ऑन फार्म वाटर मैनेजमेंट। तो इनको अमेलगमेट कर लिया था किसके अंडर, प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना। तो दोस्तों आज यही पांच स्कीम्स मैंने कवर करवानी थी तो मैंने करवा दी हैं। इसका आपको पीडीएफ का लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से जाके इसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो आप इसको उसी हिसाब से पढ़ें जो मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि मोर देन अगर आप इसमें आएंगे तो कम से कम 500 से ज़्यादा स्कीम्स हैं, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है, स्पेशली जब एक से दो क्वेश्चन आ रहे हों उसके लिए इतना कंटेंट कलेक्ट करना, इतना कंटेंट गैदर करना। तो I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और, और कुछ इंप्रूवमेंट अगर आपको चाहिए और कुछ आपके डाउट होंगे तो ज़रूर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। Thank you so much guys, all the best. Patience रखिए, काम रहिए और बड़े आराम से एग्जाम दीजिए। Thank you so much, thank you.